फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे kaddu ke phool ki pakaude. बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी लगती है खाने में। तो जो ये फूल के किनारे पर जो ये फूल के कली के जो डंठल लगे होते हैं ना, उसको हम तोड़ के निकाल देंगे और जो ये फूल वाला पीछे का हिस्सा होता है डंठल वाला, उसको भी इस तरीके से हम तोड़ के निकाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने ये दस से बारह फूल लिए हैं और इस तरीके से हम सारे कद्दू के फूल को हम साफ़ करके हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे कद्दू के फूल को साफ़ करके तैयार कर लिया है। अब इसको हम धुलेंगे। तो यहाँ पर हम एक गहरे से बर्तन में हम पानी लेंगे और आराम से इस तरीके से हल्के हाथों से इसको हम धुल लेंगे ताकि कद्दू के फूल जो है बहुत ही नाजुक होते हैं ना, इसलिए इसको हम आराम से धुलेंगे ताकि ये टूटे नहीं। तो यहाँ पर इसको हम एक बार पानी से धुलेंगे, फिर पानी बदल करके इसको हम एक बार फिर से हम धुल लेंगे। दो बार इसको हम पानी बदल करके हम अच्छे से धुल करके हम साफ़ कर लेंगे ताकि जो इसमें डस्ट वगैरह होती है ना, वो अच्छे से साफ़ हो जाए। तो यहाँ पर मैंने सारे कद्दू के फूल को दो बार पानी से धुल करके साफ़ कर लिया है। अब यहाँ पर हम एक मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो ये मसाला हम सिलबट्टे पर बनाएँगे। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच जीरा, दस से बारह काली मिर्च के दाने, जीरा मुझे कम लग रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा जीरा और लिया है, यानी एक चम्मच जीरा, दस से बारह काली मिर्च के दाने, तीन कली लहसुन। लहसुन यहाँ पर थोड़े मोटे मोटे हैं इसलिए मैंने तीन कली ली है, अगर पतले पतले हों तो आप पाँच से छः कली लहसुन लीजिएगा। और इसमें मैंने तीन हरी मिर्ची और एक इंच अदरक को मैंने छोटे टुकड़ों में काट करके लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको हम एकदम बारीक पीस करके हम तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन मसाला जो है थोड़ा सा है ना, इसलिए मिक्सी में अच्छे से पिसता नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको सिलबट्टे पर पीस करके तैयार कर लिया है। ज़्यादा मसाला रहता है तो आसानी से मिक्सी में बारीक पीस जाता है, लेकिन थोड़ा सा रहता है ना तो बारीक नहीं पिसता है। तो यहाँ पर इस तरीके से दो बार मैंने इसको एकदम बढ़िया से पीस लिया है। जो बट्टे में मसाला लगा है ना उसको हम साफ़ कर लेंगे और इसको हम मसाले के पेस्ट को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। और जो सिलबट्टे पे थोड़ा बहुत मसाला लगा है ना, थोड़ा सा पानी डाल करके इसको भी हम अच्छे से हम धुल करके साफ़ कर लेंगे। मैंने मसाले को एकदम बारीक पीस करके तैयार कर लिया है तो इसको हम साइड में रखेंगे और इसी सिलबट्टे पर हम चटनी बनाकर तैयार करेंगे पकौड़े के साथ खाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया, स्वाद अनुसार नमक, एक हरी मिर्ची, एक कली लहसुन और दो छोटे साइज़ के टमाटर को मैंने छोटे टुकड़ों में काट करके लिया है। इसको भी हम पीस लेंगे। इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, बिना पानी डाले ही अच्छे से ये पीस जाएगा। यहाँ पर हमारी चटनी बन करके तैयार है तो इसको हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर सारी तैयारियाँ हो चुकी हैं, चटनी भी हमारी बनकर तैयार है, हमने मसाला भी पीस करके तैयार कर लिया है। तो चलिए फटाफट अब हम पकौड़े का बैटर बना लेते हैं। तो यहाँ पर पकौड़े का बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल के ऊपर स्ट्रेनर लगाया है। इसमें हम आधा कप बेसन और आधा कप चावल का आटा लेंगे। मैंने यहाँ पर कप को नहीं भरा है, एक चम्मच के करीब मैंने इसको खाली ही रखा है। तो यहाँ पर हम चावल के आटे और बेसन को हम अच्छे से हम छान लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें हम आधा चम्मच धनिया पाउडर।
आधा चम्मच इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और जो हमने मसाला पीस करके तैयार किया था उस मसाले को हम डालेंगे। में जो मसाला लगा है उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके उसको हम साफ़ कर लेंगे ताकि मसाला वेस्ट ना जाए और फिर इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से हम मिला लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे जितनी हमें ज़रूरत लगेगी, एक साथ पानी इसमें हम ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो यहाँ पर बैटर अभी काफ़ी गाढ़ा लग रहा है इसलिए थोड़ा सा पानी और डालेंगे, अच्छे से हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने अच्छे से मिला लिया है। बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए, इस तरीके का बैटर हमारा होना चाहिए। इतना गाढ़ा बैटर बनाने में मुझे यहाँ पर टोटल एक कप और एक चौथाई कप पानी पूरा लग गया है। तब यहाँ पर इसमें हम फूल को इस तरीके से बढ़िया से चारों तरफ अच्छे से हम कोट कर लेंगे और इस तरीके से जो इसमें एक्स्ट्रा बैटर लगा हो ना, इस तरीके से इसको हम करेंगे ताकि एक्स्ट्रा बैटर जो है वो निकल जाए। फिर यहाँ पर हम बढ़िया गर्म तेल में पकौड़ों को हम डालेंगे और इसे फ्राई करने के लिए फ्रेंड्स आपका तेल बढ़िया गर्म होना चाहिए और गैस की फ्लेम को आपको मीडियम टू हाई रखना है। तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी देर पे अलट पलट करके बढ़िया से क्रिस्प और सुनहरा होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई करने में फ्रेंड ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस दो से तीन मिनट में अच्छे से ये फ्राई हो जाते हैं। तो यहाँ पर अभी मुझे पैन में जगह खाली लग रही थी तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक पकौड़े और डाल दिए हैं। यहाँ पर इसको हम थोड़ी थोड़ी देर पे अलट पलट करके बढ़िया से क्रिस्प होने तक पकौड़े को हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पकौड़े अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और ऐसे ही हम बाकी बचे हुए पकौड़े भी हम तैयार कर लेंगे। इन पकौड़ों को आप गरम-गरम में ही खाइएगा क्योंकि ठंडे होने के बाद ये नरम हो जाते हैं और गरम में ये एकदम क्रिस्प बने रहते हैं। तो यहाँ पर इसी तरीके से देखिए मैंने सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं और इस चटनी के साथ ये पकौड़े बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो कल मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर।